नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कोमल गंडोत्रा। आइए नजर डालते हैं दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। घाटी में एक बड़ी वारदात को अंजाम देने के लिए आतंकियों ने दो और वाहन बम तैयार किए। साल का पहला चंद्रग्रहण 10 जनवरी को पड़ा था, अब दूसरा चंद्रग्रहण आज लगने जा रहा है। कश्मीर में कोरोना से एक और मौत, सामुदायिक संक्रमण की आशंका, आठ दिन में दोगुने से अधिक संक्रमित मामले। राजौरी जिले की कालाकोट के जंगल में सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में एक आतंकी को मार गिराया। अब समाचार विस्तार से। जैश ए मोहम्मद द्वारा वादी में सुरक्षा बलों पर हमले के लिए बनाए गए दो वाहन बमों को ढूंढ निकालने के लिए पुलिस ने एक विशेष टीम बनाई है। साथ ही दक्षिण कश्मीर में पुराने वाहनों को बेचने वालों के अलावा कुछ मैकेनिकों को पूछताछ के लिए तलब किया है। पुलिस चोरी हुए वाहनों की सूची तैयार करने के अलावा छह माह में पकड़े गए जैश के ओवरग्राउंड वर्करों से भी नए सिरे से पूछताछ की जा रही है। साल 2020 का दूसरा चंद्र ग्रहण शुक्रवार को लगने जा रहा है। जून में ही 21 तारीख को सूर्य ग्रहण भी लगेगा। खास बात यह है कि ये दोनों ही ग्रहण भारत में दिखाई देंगे। ये उपछाया चंद्र ग्रहण होंगे, जिसकी शुरुआत 5 जून की रात ग्यारह बज के सोलह मिनट से हो जाएगी और इसकी समाप्ति 6 जून को दो बज के बत्तीस मिनट पर होगी। ग्रहण रात बारह बज के चौवन मिनट पर अपने अधिकतम प्रभाव में हो सकता है। उपछाया चंद्र ग्रहण बहुत अधिक प्रभावशाली नहीं होता है। इस दौरान सूतक काल भी मान्य नहीं होता है। ग्रहण एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के लोग देख पाएंगे। हालांकि ये उपछाया चंद्र ग्रहण होने के कारण सामान्य चांद और ग्रहण में अंतर कर अपना पाना मुश्किल है। एलओसी पर पाकिस्तान की नापाक हरकत वीरवार को भी जारी रही। राजौरी जिले के सुंदरबनी सेक्टर में पाकिस्तान ने स्नाइपर शॉट से सेना का एक जवान शहीद हो गया। सेना ने भी इस नापाक हरकत का मुंह तोड़ जवाब दिया। इस बीच पाकिस्तान ने देर रात पुंछ जिले के किरनी सेक्टर में भी गोलाबारी शुरू कर दी। सेना की ओर से मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। सैन्य सूत्रों ने बताया कि सुंदरबनी सेक्टर में पाकिस्तान की ओर से वीरवार की शाम सीजफायर का उल्लंघन करते हुए गोलाबारी शुरू कर दी थी। इस दौरान अग्रिम सेना चौकियों को निशाना बनाया गया। जम्मू कश्मीर में पिछले आठ दिन में ही दोगुने से अधिक संक्रमित मामले सामने आए हैं। इनमें स्थानीय लोग अधिक चपेट में हैं। कुल संक्रमित स्थानीय मामलों में सत्तर फीसदी कश्मीर से हैं। यही नहीं, कश्मीर में पिछले पंद्रह दिन में प्रतिदिन कोरोना संक्रमण से एक मौत हो रही है। कश्मीर में ही अब तक इकतीस लोगों की संक्रमण से मौत हो चुकी है, जबकि जम्मू में पांच मौतें हुई हैं। जम्मू संभाग के रजौरी जिला की कालाकोट तहसील के जंगल में गुरुवार रात को मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने एक आतंकी को मार गिराया। ये मुठभेड़ में हारी गांव में हुई। कुछ आतंकियों के गिरे होने की जानकारी सामने आ रही है। सुरक्षा बलों ने जंगल के करीब एक किलोमीटर क्षेत्र को घेरा घेर लिया है। सुरक्षा बलों का ऑपरेशन जारी है। कालाकोट तहसील के मियाडी जंगल में संदिग्ध हलचल देखे जाने के बाद स्थानीय लोगों ने सेना को सूचित किया था, जिसके बाद आरआर बटालियन के जवानों ने जंगल में तलाशी अभियान शुरू किया।
श्री बाबा अमरनाथ की वार्षिक यात्रा के लिए ज्येष्ठ पूर्णिमा पर आज शुक्रवार को जम्मू में पूजा अर्चना की गई। श्री अमरनाथ जी की श्राइन बोर्ड के तालाब तिल्लो जम्मू स्थित कार्यालय में पूजा अर्चना में बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी विपुल पाठक, बोर्ड के अन्य सदस्यों के अलावा बाबा अमरनाथ और बाबा बुड्ढा अमरनाथ यात्री न्यास के अध्यक्ष पवन कोहली, महासचिव सुदर्शन खजूरिया, विश्व हिंदू परिषद के कार्यकारी अध्यक्ष राजेश गुप्ता ने भी भाग लिया। जम्मू कश्मीर सहित देश में बने कोरोना के प्रकोप को खत्म करने व लोक कल्याण की कामना के साथ सभी ने हवन यज्ञ में आहुतियां अर्पित की। ये पहली बार है जब कोरोना से उछले हालात के कारण वार्षिक बाबा अमरनाथ यात्रा की तैयारियां शुरू नहीं हो पाई और यात्रा के दोनों मार्ग चंदनबाड़ी और बालटाल बर्फ से ढके हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में नौ हज़ार आठ सौ इक्यावन नए मामले सामने आए हैं और दो सौ तिहत्तर लोगों की मौत हुई है। इसके बाद देश भर में कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या दो लाख छब्बीस हज़ार सात सौ सत्तर हो गई है, जिनमें से एक लाख दस हज़ार नौ सौ साठ सक्रिय मामले हैं। एक लाख नौ हज़ार चार सौ बयासठ लोग ठीक हो चुके हैं या उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। दक्षिण कश्मीर के कुलगाम में वीरवार की शाम कार सवार आतंकियों ने सुरक्षा बलों पर हमला कर दिया। हमले में सुरक्षा बलों के जवानों को तो किसी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ, लेकिन पास से गुजर रहा स्वास्थ्य विभाग का एक कर्मचारी घायल हो गया। जवाबी कार्रवाई से आतंकी सेंट्रो कार मौके पर छोड़कर भाग निकले। सुरक्षा बलों ने कार बरामद कर जांच शुरू कर दी है। जिले के यारीपुरा में पुलिस ने नाका लगाया था। इस दौरान वहां एक सेंट्रो कार को रुकने का इशारा दिया गया तो उसमें सवार आतंकियों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। पुलिसकर्मियों ने भी जवाबी कार्रवाई की तो आतंकियों आतंकी कार छोड़कर भाग निकले। इस दौरान वहां से गुजर रहा स्वास्थ्य विभाग का कर्मचारी मामूली रूप से जख्मी हो गया। उसे पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उसकी हालात खतरे से बाहर बताई जाती है। इस बीच सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेर कर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। जम्मू कश्मीर के सरकारी कर्मचारियों को अब वेतन संबंधी जानकारी के लिए बैंक अलर्ट तक सीमित नहीं रहना पड़ेगा। राज्य सरकार की ओर से जारी किए गए मेरा वेतन एंड्रॉयड ऐप के जरिए कर्मचारी कभी भी अपने वेतन के बारे में जानकारी हासिल कर सकेंगे। सभी विभागों के कर्मचारियों को सरकार की ओर से यूनिक आईडी दी गई है। इसके माध्यम से सरकारी कर्मचारी अपने वेतन, इंक्रीमेंट व अन्य भत्ते के बारे में पूरी जानकारी हासिल कर सकेंगे। चार दिन पहले जिस आईएएस अधिकारी का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया था, वीरवार को फिर टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आई। यही नहीं, तीन अन्य अधिकारियों के टेस्ट भी नेगेटिव आए। इससे प्रशासन ने तो राहत की सांस ली, लेकिन मेडिकल कॉलेज में हो रहे टेस्ट पर सवाल उठने लगे हैं। रोटरी क्लब जम्मू ने डॉक्टर राजीव शर्मा और director of industries and commerce Mrs Anu Malhotra की उपस्थिति में 100 पीपी किट्स, 1003 लेयर मास्क, दो इंफ्रारेड थर्मोमीटर, 50 N95 mask government hospital Sarwal को दिए, ताकि वह ये सब उन योद्धाओं तक पहुंचा सके जो कोरोना की जंग लड़ रहे हैं।
कोटली कॉलोनी वेलफेयर ट्रस्ट ने department of Indian systems of Ayush के साथ मिलकर कोविड 19 से बचाव हेतु एक मेडिकल कैंप का आयोजन किया, जिसमें लोगों को मुफ्त में इम्यूनिटी को बढ़ाने की दवाइयां मुहैया करवाई गई। कोविड 19 की मार जहां पूरी दुनिया को झेलनी पड़ रही है, उसी बीच जम्मू के ऑटो चालकों ने भी अपना हाल सुनाया और बताया कि उनको लॉकडाउन में किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
देखो जी, सुबह आते हैं हम पाँच बजे, शाम को जाते हैं पाँच बजे। इधर तो ना कोई सवारी है, ना लेनी ना देनी है। खाली आना और खाली चले जाना। जो जो हमारे स्टेशन की एक ट्रेन आती है, वो भी अंदर जो है ना, वो गवर्नमेंट की बसें लगाई हैं। ऑटो वालों को दे दो यार, सारा काम ही खत्म हो जाए बिल्कुल ही।
परेशानी है, घर का किराया चढ़ा हुआ, बच्चों की फीसें चढ़ी हुई, मालिक मकान रोज तंग कर रहा आगे। हमने कहाँ से देना किराया? देखो हमारा काम चलेगा तो हम किराया देंगे। पहले ये बोलते हैं जी अब कोरोना नहीं है जी, अपना काम करो और अपनी जान बचाओ तो काम करो। ये तीन महीने पहले क्यों नहीं बोला उन्होंने? पहले बताओ ना, तीन महीने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया, हमें पटरी पे ला दिया, अब हमें कुछ नहीं मिलेगा, हम कहाँ जाएंगे बताओ? सुबह हम आते हैं गाली गाली से बच्चे बोलते पापा ये तो कहाँ से दें हम बताओ।
आज वार्ड नंबर 22 शास्त्री नगर में कारपोरेटर जयदीप शर्मा ने अपनी देखरेख में ब्लैक टॉपिंग का काम शुरू करवाया। पीपी न्यूज़ लाइन के आज के अंक में बस इतना ही। कल होगी फिर से मुलाकात, तब तक देखते रहिए पीपी न्यूज़ लाइन। नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
Gem Opticians, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हां, हमारे यहां बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।